चलिए, तो बहुत सारे बच्चे मैसेज करते हैं कि सर सैनिक स्कूल का फॉर्म आ गया क्या, 2021 वाला फॉर्म आ गया क्या। तो भैया देखिए, आपको गूगल में लिखना है सैनिक स्कूल सोसाइटी, ठीक है। तो आपको इस पेज पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। ये सैनिक स्कूल सोसाइटी की ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पे आपको फॉर्म भरना होता है। दूसरी चीज, जब यहाँ पे आप आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है लेफ्ट साइड में, आप देखेंगे लॉगिन सेक्शन के नीचे तो दिखेगा रजिस्ट्रेशन क्लोज्ड, यानी अभी फॉर्म आया नहीं है। जब फॉर्म स्टार्ट होगा तो यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, एक लिंक बन जाएगा और वहां से आपको फॉर्म फिलअप करना होता है। तो जब भी फॉर्म निकलता है तो हम लोग आपको नोटिफिकेशन दे देंगे, तो आपको आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना है, ताकि जैसे ही आपका फॉर्म स्टार्ट हो तो आपको वीडियो मिल जाएगी कि कैसे फॉर्म को भरेंगे। दूसरी चीज, यहाँ पे जब आप आएंगे तो आप सबसे पहले साइड में देखोगे, राइट साइड में, तो यहाँ पे सारे सैनिक स्कूल का अपना वेबसाइट होता है, जिनका अपना वेबसाइट लिंक होता है। तो ये सारे लिंक दिए हुए हैं। पूरे इंडिया में अभी तक 32 स्कूल है सैनिक स्कूल में, तो आप किसी भी वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हो, वहां पे भी आपको नोटिफिकेशन दे दिया जाएगा कि सैनिक स्कूल का फॉर्म आ गया है। लेकिन जो फॉर्म भरा जाएगा वो यहीं भरा जाएगा, तो फिर वहां से यहाँ आपको भेजा जाएगा। तो जैसे मान लो कि सारे सैनिक स्कूल है, तो यहाँ पे सैनिक स्कूल बालाचड्डी है, तो यहाँ पे जब हम जाएंगे तो ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट खुल गया उस स्कूल का, बालाचड्डी का, ठीक है। तो यहाँ पे जब आप आएंगे तो यहाँ पे भी नोटिफिकेशन निकला होगा सैनिक स्कूल से एडमिशन से रिलेटेड। तो यहाँ पे जब आएगा तो वो सारी चीजें आपको बताई जाएंगी कि इसका फॉर्म आ गया है और इसका लास्ट डेट ये होगा। तो इसके लिए क्या करना है कि आपको चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी फॉर्म आएगा तो हम लोग उस पर वीडियो बना के आपको डाल देंगे और आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। चलिए चलिए तो फिर से आपका एक बार स्वागत है आपके अपने इस परिवार sainik School Guru में। जो बच्चे ऑनलाइन बैच में जुड़ना चाहते हैं, अगर आप सैनिक स्कूल प्रवेश परीक्षा क्लास सिक्स की तैयारी करते हैं और ऑनलाइन बैच में अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सअप करें, व्हाट्सअप एंट्री लिखकर व्हाट्सअप करें, ठीक है। व्हाट्सअप करना आपको, व्हाट्सअप नंबर है nine seven nine three two five two triple nine, इस पर आपको एंट्री लिखकर व्हाट्सअप करना है। सारी जो क्लास है वो ऐप पे चल रही है। कहाँ चल रही है? ऐप पे चलेगी सारी क्लास। तो आप गूगल के प्ले स्टोर से ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पहला चैप्टर स्टार्ट करेंगे परसेंटेज, ठीक है, जीरो से स्टार्ट करेंगे, जीरो से स्टार्ट करेंगे भाई, प्रतिशत।
देखिए एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, परसेंटेज का पहला क्लास है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि प्रतिशत क्या होता है। प्रतिशत का मतलब होता है सौ में, परसेंटेज का मतलब क्या होता है सौ में। जैसे आपको मैं समझाना चाहूं कि पांच बटे सौ, ध्यान से समझना, मैंने एक नंबर लिखा पांच बटे सौ, ये एक भिन्न है, ऊपर वाले को बोलते हैं अंश, क्या बोलते हैं अंश, न्यूमरेटर, और नीचे वाले को क्या बोलते हैं डिनोमिनेटर, हर। तो जिसका हर सौ हो, जिसका हर सौ हो, तो जो भी संख्या सौ में हो उसको हम लोग बोलेंगे परसेंटेज में। जैसे कि ये सौ जो पांच जो है वो सौ में है, कितने में है सौ में, तो इसको हम डायरेक्ट बोल सकते हैं कि ये पांच परसेंट है, यानी इसको हम बोल सकते हैं कि ये पांच परसेंट है। जैसे आपको मैं एक एग्जांपल और समझाऊं, जैसे मान लो कि बीस बटे में सौ, तो ये जो बीस है ना वो कितने में है सौ में है, तो इसको आप डायरेक्ट बोलेंगे बीस परसेंट। यानी जो भी नंबर, जो भी नंबर सौ में हो उसको हम डायरेक्ट बोलेंगे कि परसेंटेज में है। जैसे एक नंबर मान लो मैंने लिखा चार बटे पांच, अब देखो ये चार जो है वो सौ में नहीं है, वो पांच में है, कि कितने में है पांच में। तो तुम्हारे पास क्या रास्ते हैं, इसको सौ बनाने के लिए बीस से गुणा करना पड़ेगा, ऊपर नीचे बीस से गुणा कर दो तो ये हो जाएगा अस्सी बटे में सौ। अब इसको हम बोलेंगे कि ये अस्सी परसेंट है, कितना परसेंट है अस्सी परसेंट। यानी मोटा मोटी आप बात समझिए कि जो भी नंबर सौ में होता है, जो भी नंबर सौ में होता है उसको हम लोग बोलते हैं परसेंटेज। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिया हुआ है कि भैया एक बटे बीस को प्रतिशत में बदलो, एक बटे बीस को किसमें बदलना है प्रतिशत में बदलना है। बात समझ में आ रही है। देखिए क्या करेंगे, आपके पास दो रास्ते हैं बदलने के लिए। बेसिक से स्टार्ट करेंगे भाई, प्रतिशत तो समझ गए होगे क्या होता है, एक बटे बीस को प्रतिशत में चेंज करना है। तो यहाँ पे ध्यान से समझना, एक बटे बीस का नीचे वाला जो हर है डिनोमिनेटर है उसको सौ करना है, क्या करना है सौ, तो इसको हम पांच से गुणा करेंगे और ऊपर भी पांच से गुणा करेंगे, ठीक है। जब नीचे करोगे तो ऊपर भी गुणा करना पड़ेगा, तो ऊपर जब गुणा करोगे तो ये हो जाएगा पांच और नीचे ये हो जाएगा सौ। अब आप डायरेक्ट बोल सकते हैं कि ये पांच प्रतिशत है। कितना प्रतिशत है पांच प्रतिशत। क्यों? क्योंकि पांच जो है वो सौ में है, इसको हम बोलेंगे कि ये पांच प्रतिशत, यानी एक बटे बीस जो है वो होगा पांच प्रतिशत। तो ये एक रास्ता है। बाकी आप डायरेक्ट क्वेश्चन करेंगे, कैसे करेंगे देखिए ये भी आप समझ लीजिए कि अगर किसी भी नंबर को प्रतिशत में चेंज करना है, किसी भी नंबर को अगर आपको प्रतिशत में चेंज करना है तो सीधे आप सौ से गुणा कर देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक बटे बीस गुणे सौ, सीधे प्रतिशत में याद रखना कि जब भी, भी किसी अंक को प्रतिशत में बदलना है तो तुमको सौ से गुणा करना है। तो 20 में 100 से गुणा करोगे तो ये आ जाएगा 5, यानी डायरेक्ट तुम्हारा आंसर आएगा 5%। तो दोनों आपको मैंने रास्ते बता दिए, आप जिससे कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है एक बटे दस को प्रतिशत में चेंज करो, तो एक बटे दस, पहला तरीका क्या है कि नीचे वाले हर को भी चेंज करो, ऊपर वाले अंश को भी चेंज करो, तो ये हो गया दस बटे में सौ।
अब ये जो दस है वो सौ में है, कितने में, इसलिए हम बोलेंगे दस परसेंट। क्या बोलेंगे? दस परसेंट। डायरेक्ट तरीका क्या है भाई? डायरेक्ट तरीका कहता है कि किसी भी नंबर को एक बट्टे दस को अगर आपको प्रतिशत में चेंज करना है तो सीधे सौ से गुणा कर दीजिए। क्या कर दीजिए? सौ से गुणा, ये जीरो से जीरो कट गया, ये निकल के आ गया दस परसेंट। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं सेवेंटी फाइव। इसको हमको प्रतिशत में बदलना है। किसमें बदलना है? प्रतिशत में। तो सौ से गुणा कर देना। किससे गुणा कर देना? सौ से गुणा कर देना। तो ये आ जाएगा पचहत्तर सौ, सात हजार पांच सौ परसेंट। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दस को चेंज करना है, दस गुणे सौ। बस एक मंत्र याद रखिएगा कि जब भी किसी चीज को प्रतिशत में बदलना है तो आपको सौ से गुणा करना है। चलिए आठ को प्रतिशत में बदलो तो आठ गुणे सौ, क्या करेंगे? आठ गुणे सौ यानी आठ सौ परसेंट। क्या हो जाएगा? आठ सौ परसेंट। सौ गुणे सौ, सौ को चेंज करेंगे तो ये आपका आ जाएगा दस हजार। कितना आ जाएगा? दस हजार परसेंट। बीस को चेंज करोगे बीस गुणे सौ, बीस गुणे सौ, तो ये तुम्हारा आ जाएगा दो हजार परसेंट। कोई दिक्कत है तो बताओ यार। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट देखिए, तीन बटे चार, तीन बटे चार को प्रतिशत में बदलना है, कुछ नहीं करना है, गुणे सौ करना है। बस एक ही मंत्र याद रखो भाई, प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा करना है और प्रतिशत हटाने के लिए सौ से भाग करना है। तो यहाँ पे चार से सौ को कटाएंगे पच्चीस बार में। कितने बार में कटाएंगे? पच्चीस बार में। पच्चीस में तीन से गुणा करेंगे पचहत्तर परसेंट नंबर आएगा। बेसिक से एक भाई क्लास, जीरो पॉइंट फाइव को सौ से गुणा करो, जीरो पॉइंट फाइव इंटू हंड्रेड। जब सौ से गुणा करोगे, जब सौ से गुणा करोगे तो ये दशमलव दो अंक पीछे चला जाएगा। कहाँ चला जाएगा? दो अंक पीछे। ध्यान से देखिए, जीरो पॉइंट फाइव इंटू हंड्रेड, सौ से मैंने गुणा कर दिया तो ये दशमलव यहां से निकल के दो अंक पीछे चला जाएगा। इसके पीछे एक जीरो लगा देना तो यहां चला आएगा, तो ये हो जाएगा फिफ्टी परसेंट। कितना हो जाएगा? फिफ्टी परसेंट। दशमलव यहां आ जाएगा, कहां आ जाएगा? यहां आ जाएगा, तो ये हो जाएगा फिफ्टी परसेंट। आगे आपको समझ में आएगा। देखिए फिफ्टी को चेंज करना है, पचास को चेंज करना है, पचास गुणे सौ, तो ये आपका हो जाएगा पांच हजार प्रतिशत। कितना हो जाएगा? पांच हजार प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, दूसरा क्वेश्चन कि निम्नलिखित दशमलव को प्रतिशत में बदलिए। ये सारे नंबर डेसिमल में दिए हुए हैं। किसमें दिए हुए हैं? डेसिमल में, और आपको परसेंटेज में चेंज करना है। तो किसी भी नंबर दशमलव में हो भिन्न में हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सीधे सौ से गुणा करना। सीधे सौ से गुणा करोगे ये दशमलव यहां से निकल के दो अंक पीछे चला जाएगा। कहाँ चला जाएगा? दो अंक पीछे। तो ये जो आंसर तुम्हारा आ जाएगा वो आ जाएगा पंद्रह सौ पच्चीस परसेंट। कितना आ जाएगा? पंद्रह सौ पच्चीस परसेंट। ये दशमलव पीछे चला गया। अब देखो यहां से इसको भी सौ से जब गुणा करोगे तो ये दो अंक दशमलव पीछे चला जाएगा, दशमलव यहां से निकल के यहां लग जाएगा। कहां लग जाएगा? यहां लग जाएगा। तो ये हो जाएगा एक सौ पंद्रह परसेंट। कितना हो जाएगा? एक सौ पंद्रह परसेंट। चलिए टू पॉइंट टू। अब देखो यहाँ पे जब सौ से गुणा करेंगे तो ये दशमलव निकल के दो अंक पीछे जाएगा, तो इसके पीछे तो एक अंक है तो आपको एक जीरो लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा? एक जीरो, और उसके पीछे दशमलव आ जाएगा, तो ये हो जाएगा दो सौ बीस परसेंट। कितना हो जाएगा? दो सौ बीस परसेंट।
तीन दशमलव पांच गुणे सौ, दशमलव यहां से निकल के दो अंक पीछे चला जाएगा तो ये हो जाएगा आपका तीन सौ पचास परसेंट। कितना हो जाएगा? तीन सौ पचास परसेंट। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, दस दशमलव पांच दो गुणे सौ, तो दशमलव यहां से निकल के नीचे पीछे चलाएगा, दो अंक पीछे जाएगा तो ये हो जाएगा एक हजार बावन परसेंट। कितना हो जाएगा? एक हजार बावन परसेंट। जीरो दशमलव पांच तीन दो गुणे सौ, अब बताओ दशमलव यहां से निकल के दो अंक पीछे चला जाएगा, तीन और दो के बीच में आ जाएगा, तो ये आपका आंसर आएगा पांच तीन दशमलव दो परसेंट। दशमलव कहाँ आ जाएगा? तीन और दो के बीच में आ जाएगा। कहाँ आ जाएगा? तीन और दो के बीच में। जीरो दशमलव चार तीन गुणे सौ, क्योंकि प्रतिशत में चेंज करना है तो यहां से निकल के यहां चला जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर्टी थ्री परसेंट। जब भी परसेंट में प्रतिशत में बदलेंगे तो लास्ट में प्रतिशत लगा देना। देखिए एक दशमलव जीरो जीरो तीन को प्रतिशत में चेंज करना है, एक दशमलव जीरो जीरो तीन गुणे सौ, तो दशमलव यहां से निकल के यहां चला आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा मालूम है आपको? सौ दशमलव तीन। क्या हो जाएगा? सौ दशमलव तीन परसेंट, सौ दशमलव तीन परसेंट। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए जीरो दशमलव five six seven, zero point five six seven into hundred, दशमलव यहां से निकल के यहां चला जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा fifty six point seven percent. क्या हो जाएगा? Fifty six point seven percent. देखिए जीरो पॉइंट जीरो वन को जब आप प्रतिशत में चेंज करोगे तो दशमलव दो अंक आगे चला जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा मालूम है? ये जीरो जीरो वन परसेंट हो जाएगा। कितना हो जाएगा? जीरो जीरो वन परसेंट। तो जीरो जीरो वन को आप डायरेक्ट लिख सकते हो वन परसेंट। क्या लिख सकते हो? One percent. चलिए निम्नलिखित भिन्न को प्रतिशत में बदलिए। अब देखो भिन्न में नंबर दिया हुआ है, सारे आपको प्रैक्टिस करा रहा हूं। एक बटे दस को प्रतिशत में बदलना है, सौ से गुणा करोगे तो ये तुम्हारा डायरेक्ट आंसर आएगा दस परसेंट। कितना आएगा? दस परसेंट। तीन बटे चार को प्रतिशत में बदलो, तीन बटे चार गुणे सौ, तो ये तुम्हारा कट गया पच्चीस बार में, पच्चीस में तीन से गुणा करोगे तो ये आपका निकल के आएगा पचहत्तर परसेंट। कितना आ जाएगा? पचहत्तर परसेंट। क्वेश्चन थ्री देखिए, दो बटे पांच को प्रतिशत में बदलना है तो दो बटे पांच गुणे सौ, क्या करना है? गुणे सौ, तो ये कट गया बीस बार में। कितने बार में कटा? बीस बार में, तो ये आपका आंसर आ गया चालीस परसेंट। कितना आ गया? चालीस परसेंट। बारह बटे में चालीस, बारह बटे में चालीस गुणे सौ, क्योंकि प्रतिशत में चेंज करेंगे। अब देखिए जीरो से जीरो कट गया, चार से बारह तीन बार में कट गया, तीन गुणे दस, तो ये आपका आंसर आएगा तीस परसेंट। कितना आएगा? तीस परसेंट। चलिए क्वेश्चन फाइव देखिए, फोर्टी एट अपॉन फिफ्टी, अड़तालीस बटे में पचास, अड़तालीस बटे में पचास, अड़तालीस बटे में पचास को प्रतिशत में चेंज करना है तो गुणे सौ, पचास से सौ कटा दो बार में, अड़तालीस में दो से गुणा करोगे नाइन्टी सिक्स परसेंट। कितना परसेंट? नाइन्टी सिक्स परसेंट। छप्पन गुणे सौ, अब देखो छप्पन बटे में सौ, अब ध्यान से समझो ये संख्या खुद ही सौ में है तो इसको डायरेक्ट लिखना है छप्पन परसेंट। क्या लिखना है? छप्पन परसेंट। अगर गुणा करना चाहते हो, गुणा करना चाहते हो आत्मा की शांति के लिए तो गुणा कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। छप्पन परसेंट, छप्पन परसेंट। चलिए देखिए एटी एट अपॉन हंड्रेड, अट्ठासी बटे में सौ, ये संख्या सौ में है, किसमें है? सौ में, तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो अट्ठासी परसेंट। अगर आपको गुणा करना है सौ से तो गुणा भी कर दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखिए गुणे सौ, क्योंकि प्रतिशत में चेंज कर रहे हैं तो सौ से गुणा करेंगे, तो ये कट गया, ये आ गया अट्ठासी प्रतिशत। कितना आ गया? अट्ठासी प्रतिशत। सात बटे में दो को प्रतिशत में चेंज करेंगे, प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा करना पड़ेगा, तो ये तुम्हारा कटेगा पचास बार में, और पचास में सात से गुणा करोगे तो ये आ जाएगा तीन सौ पचास परसेंट। कितना आ जाएगा? तीन सौ पचास परसेंट इसका आंसर आएगा। चलिए निम्नलिखित को प्रतिशत में बदलिए, सत्ताईस बटे में चार, सत्ताईस बटे में चार गुणे सौ, गुणे सौ करोगे तो ये कट गया पच्चीस बार में। कितनी बार में कट गया? पच्चीस बार में। ठीक है, अब पच्चीस गुणे सत्ताईस करोगे, पच्चीस गुणे सत्ताईस, पच्चीस गुणे सत्ताईस, तो ये तुम्हारा आ जाएगा छह सौ, छह सौ पच्चीस और प्लस पचास, छह सौ पचहत्तर आ जाएगा। कितना आ जाएगा? छह सौ पचहत्तर। तो इसको आप गुणा करके चेक कर लीजिएगा, इसको गुणा करेंगे पच्चीस गुणे सत्ताईस, तो ये आपका आंसर आएगा छह सौ पचहत्तर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बावन बटे में दस, fifty two upon ten into hundred, hundred क्यों भाई? क्योंकि प्रतिशत में बदल रहे हैं। किसमें बदल रहे हैं? प्रतिशत में। तो ये जीरो से जीरो कट गया, पाँच सौ बीस परसेंट। कितना आ गया? पाँच सौ बीस परसेंट। ये भी आएगा छह सौ पचहत्तर परसेंट। चलिए क्वेश्चन फोर की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित प्रतिशत को दशमलव में बदलिए। अब देखो यहाँ से खेल चेंज हो रहा है, यहाँ से प्रतिशत हटाना है। क्या करना है? प्रतिशत हटाना है। तो दो सौ प्रतिशत है, दो सौ प्रतिशत। तो जब भी इस प्रतिशत को हम हटाएंगे तो सौ से भागा होगा और लगाएंगे तो सौ से गुणा होगा। तो अब प्रतिशत को हटाएंगे, क्या करेंगे? प्रतिशत को हटाएंगे। तो प्रतिशत हटाएंगे तो ये बटे में सौ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सौ हो जाएगा। अब कह रहा है कि इसको आपको दशमलव में चेंज करना है, ठीक है। इस आपके पास दो रास्ते हैं, या तो इसको आप भिन्न में चेंज कर सकते हैं या तो दशमलव में चेंज कर सकते हैं। तो इसको कह रहा है दशमलव में चेंज करना है, तो दशमलव में जब चेंज करोगे तो नीचे दो जीरो है, कितना जीरो है, दो जीरो, तो दशमलव दो अंक पे लग जाएगा, तो ये हो जाएगा दशमलव यहाँ पे लग जाएगा, दो अंक के बाद दशमलव लग जाएगा, तो ये हो जाएगा two point zero zero percent. कितना हो जाएगा, two point zero zero percent नहीं होगा, प्रतिशत हटाना है सिर्फ दो दशमलव जीरो जीरो। देखिए जब प्रतिशत में बदलते हैं तो प्रतिशत लगाते हैं, जब प्रतिशत हटाएंगे तो फिर प्रतिशत को हटा देंगे। देखिए 150 प्रतिशत, अब इस प्रतिशत को हटाना है, क्या करना है, प्रतिशत को हटाना है, तो 150 बटे में 100, 150 भागे 100 या 150 बटे में 100, तो दो जीरो है तो दो अंक पे दशमलव लग जाएगा, यहाँ आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 1.5% या 1.50%, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 125 प्रतिशत, एक सौ पच्चीस प्रतिशत, तो इस प्रतिशत को जब हम हटाएंगे तो 100 से भागा हो जाएगा और दशमलव दो अंक पे लग जाएगा, तो एक दशमलव दो पाँच, कितना हो जाएगा, एक दशमलव दो पाँच। यहां से प्रतिशत को हटा देंगे भाई, प्रतिशत नहीं लगाएंगे, जब भी प्रतिशत हटाते हैं तो प्रतिशत हटा देंगे, इसको सही कर लेते हैं, एक दशमलव पाँच जीरो। अब देखिए एक दशमलव दो पाँच, ये आ गया आपका सत्तर प्रतिशत, कितना आ गया, सत्तर प्रतिशत। तो सत्तर प्रतिशत को सत्तर बटे में सौ लिखेंगे और ये दो अंक पे दशमलव लगेगा। क्यों दो अंक पे लगेगा, क्योंकि नीचे दो जीरो है, तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पे दशमलव दो अंक पे लग जाएगा, यहाँ लग जाएगा, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन जीरो। क्या हो जाएगा, zero point seven zero percent हटा देंगे, क्या करेंगे, परसेंट हटा देंगे। अट्ठासी परसेंट, देखिए अट्ठासी बटे में सौ, अट्ठासी बटे में सौ, तो दशमलव यहाँ लगेगा, कहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट एट एट, क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट एट एट, बीस प्रतिशत, ठीक है, बीस प्रतिशत, तो दो अंक पे दशमलव लगेगा, यहाँ लगेगा, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट टू जीरो, क्या हो जाएगा, zero point two zero. Twenty five point two five, देखिए twenty five point two five percent है, तो जैसे ही इस परसेंट को हटाएंगे तो नीचे सौ आ जाएगा, क्या आ जाएगा, सौ, और सौ ये कहता है कि जो दशमलव है ये दो अंक आगे चला जाएगा, दो अंक आगे चला जाएगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा जीरो दशमलव दो पाँच दो पाँच, क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव दो पाँच दो पाँच। एक सौ पंद्रह प्रतिशत यानी एक सौ पंद्रह बटे में सौ, तो ये आपका दशमलव यहाँ आ जाएगा, यहाँ लगेगा, कहाँ लगेगा, यहाँ, तो ये हो जाएगा one point one five, one point one five. Question nine देखिए, zero point zero five percent, zero point zero five percent, जैसे ही आप इस प्रतिशत को हटाएंगे नीचे सौ हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। अब ये दशमलव दो अंक आगे चला जाएगा, ये दशमलव दो अंक आगे चला जाएगा, तो आगे तो एक ही अंक है तो आप एक जीरो लगा लीजिए, तो ये हो जाएगा zero point zero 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 five, ये इसका आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है?
सत्रह दशमलव पाँच, सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत, तो प्रतिशत हटाओगे बटे सौ होगा, दशमलव दो अंक आगे चला जाएगा तो दशमलव यहाँ आ जाएगा zero point one seven five. क्या हो जाएगा? Zero point one seven five. चलिए क्वेश्चन पांच देखिए, बीस प्रतिशत, ये कह रहा है कि निम्नलिखित प्रतिशत को भिन्न में बदलिए। इसको भिन्न में बदलना है, दशमलव में नहीं बदलना है। अगर दशमलव में कहता तो बीस बटे में सौ कर देते और इसका आंसर आ जाता जीरो दशमलव दो जीरो, ये दशमलव में आ गया। लेकिन यहाँ पे आपको भिन्न में नहीं कर रहा, प्रतिशत जो है उसको भिन्न में चेंज करना है। किसमें चेंज करना है? भिन्न में, दशमलव में नहीं चेंज करना है। तो इसको क्या करेंगे, बीस बटे में सौ, बीस बटे में सौ कटाएंगे। क्या करेंगे? कटाएंगे। तो ये आपका आ जाएगा एक बटे में पांच, ये दो से दस कटेगा पांच, तो इसका आंसर आएगा एक बटे में पांच। तो इसको भिन्न में लिखेंगे एक बटे में पांच। उसी तरह दिया हुआ है अड़तालीस प्रतिशत, क्या दिया हुआ है? अड़तालीस प्रतिशत, तो प्रतिशत हटाओगे नीचे सौ आ जाएगा। अब इसको कटाएंगे, क्या करेंगे? कटाएंगे। दशमलव में लिखना रहता तो इसका आंसर आ जाता है जीरो दशमलव फोर एट, क्या हो जाता है? जीरो दशमलव फोर एट, लेकिन भिन्न में लिखना है, किसमें लिखना है? भिन्न में। तो इसको कटाएंगे तो देखो छोटी छोटी संख्या से कटाओ तो दो से कटाएंगे तो ये कटेगा चौबीस, नीचे कटेगा पचास। फिर इसको दो से ऊपर कटाएंगे तो ये कटेगा बारह, ये कटेगा पच्चीस, अब नहीं कटेगा तो ये आ गया बारह बटे में पच्चीस, क्या हो जाएगा? बारह बटे में पच्चीस, ये इसका आंसर आएगा। चलिए फिफ्टी परसेंट को जब आप चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा fifty upon hundred, fifty upon hundred कटाएंगे, दो बार में कटेगा, इसका आंसर आ जाएगा एक बटे में दो, क्या आ जाएगा? एक बटे में दो। पचपन प्रतिशत, पचपन प्रतिशत को क्या लिखेंगे? पचपन बटे में सौ, ऊपर नीचे पाँच से कटाओगे तो ये कटेगा ग्यारह बार में, नीचे कटेगा बीस बार में, आंसर आपका ये आएगा ग्यारह बटे में बीस, क्या आ जाएगा? ग्यारह बटे में बीस, ये आ गया एक बटे में दो, क्योंकि भिन्न में बोल रहा है तो भिन्न में इसका आंसर लाएंगे, किसमें लाएंगे? भिन्न में। अगर दशमलव में बोलता तो फिर दशमलव में लाते हैं। वन पॉइंट टू परसेंट, देखिए वन पॉइंट टू परसेंट, तो इसको चेंज करोगे, प्रतिशत हटाओगे सौ हो जाएगा। अब ये जो दशमलव लगा हुआ है वो एक अंक पे लगा हुआ है, कितने अंक पे लगा हुआ है? एक अंक पे। तो दशमलव जैसे ही हटाएंगे नीचे दस मिलेगा, क्या मिलेगा? दस। जैसे दशमलव हटाते हो तो नीचे दस मिलता है, बात समझ में आ रही है? जैसे लगाते हो तो ऊपर से नीचे वाला जीरो दशमलव के रूप में जाता है, उसी तरह दशमलव हटाएंगे तो फिर नीचे जीरो आएगा। ऐसे समझो, जैसे हम लोग करते हैं ना कि मान लो कि बावन बटे में सौ है तो यहाँ पे दो जीरो है, तो हम लोग क्या करते हैं, दो अंक पे दशमलव लगा देते हैं। तो उसी तरह यहाँ पे दशमलव हम लोग हटाएंगे, क्या करेंगे, दशमलव हटाएंगे। यहाँ पे 1.2 है दिया हुआ है, देखिए ध्यान से 1.2 दिया हुआ है, 1.2, तो इस पॉइंट को जब हम हटाएंगे तो नीचे 10 मिलेगा, तो ये हो जाएगा 12 बटे में एक हजार, क्या हो जाएगा 12 बटे में एक हजार। अब इसको कटाएंगे तो ऊपर इसको चार से कटाओगे तो ये तीन बार में कटेगा, नीचे चार से कटाओगे तो ये पच्चीस सौ, तो ये दो सौ पचास आ जाएगा। कितना आ जाएगा दो सौ पचास, तो तीन बटे में दो सौ पचास इसका आंसर आएगा, तीन बटे में दो सौ पचास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब लगाते हैं कुछ क्वेश्चंस को। देखिए 2.02, 2.02 किसके बराबर है, इसको देखो ये कह रहा है कि 2.02, अब ध्यान से देखिए 2.02, इसको प्रतिशत में चेंज करना है। प्रतिशत में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, 100 से गुणा करेंगे। जैसे ही 100 से गुणा करोगे दशमलव दो अंक पीछे चला जाएगा। कहाँ चला जाएगा, दो अंक पीछे, तो ये हो जाएगा 202 प्रतिशत। क्या हो जाएगा, 202 प्रतिशत। Option D is the right answer, इसका डी सही हो जाएगा। चलिए बयालीस प्रतिशत, देखिए बयालीस प्रतिशत किसके बराबर है, यानी यहाँ पे प्रतिशत हटाना है, तो प्रतिशत जैसे ही हटाओगे तो नीचे 100 हो जाएगा। नीचे 100 होते ही क्या करोगे, 0.42, क्या हो जाएगा, 0.42। Option C is the right answer. चलिए क्वेश्चन अगला दिया हुआ है कि which which one of the following equals to 0.425, निम्नलिखित में से कौन सा 0.425 के बराबर है। प्रतिशत में चेंज करना है, 100 से गुणा करेंगे दशमलव दो अंक पीछे आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, तो ये आंसर हो जाएगा बयालीस दशमलव पांच प्रतिशत। क्या लिखेंगे, बयालीस दशमलव पांच प्रतिशत। Option B is the right answer. Question nine देखिए कि 145 परसेंट is equals to 145 प्रतिशत किसके बराबर है, तो यहाँ से प्रतिशत हटाएंगे, क्या करेंगे, प्रतिशत को हटाएंगे, हटाओगे तो 100 हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बटे में 100, तो दो अंक पे दशमलव लग जाएगा, एक दशमलव चार पांच, एक दशमलव चार पांच, option B is the right answer. देखिए एट परसेंट, एट परसेंट को क्या लिखेंगे, आठ बटे में सौ, प्रतिशत हटाओगे तो क्या हो जाएगा, आठ बटे में सौ, दो अंक पे दशमलव लगाओगे, ऊपर एक अंक है, एक जीरो लगा देना, जीरो दशमलव जीरो आठ, इसका आंसर कितना आ जाएगा, जीरो दशमलव जीरो आठ, option B is the right answer. तो प्रैक्टिस करते रहिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।